एक दिन तीन दोस्त आपस में बात कर रहे होते हैं भाई देव अभी हम जिन्दा हैं इसलिए अपने माबाप और बीवी बच्चों का खर्चा उठा पा रहे हैं अगर हमको गलती से भी कुछ हो जाता हैं तो पीछे से हमारे बीवी बच्चों और घरवालों का ख्याल कौन रखेगा उनका क्या हाल होगा मुकेश और देव सोचने लग जाते हैं और बोलते हैं भाई राम तु ठीक बोल रहा है क्यों ना हम तीनों जाकर एक लाइफ इंसोरंस करवा लेते हैं इसके साथ हमारी फैमिली वालों को एक स्पोर्ट मिल जाएगी फिर तीनों दोस्त लाइफ इंशोरंस करवाने के लिए राजी हो जाते हैं फिर दो दिन बाद तीनों दोस्त एक दूसरे से फिर से मिलते हैं और पूसते हैं हाँ भाई करवाली L.I.C दो दोस्त बोलते हैं हाँ भाई राम करवाली L.I.C हम दोनों ने एंडॉमेंट प्लैन करवाया है फिर राम बोलता है मैंने तो टर्म इंशोरंस करवाई है और फिर देब बोलता है राम भाई तूने गल्ट इंशोरंस करवाली है हम दोनों के गरवाले एंडॉमेंट प्लैन ही करवाते हैं और पूरी दुनिया तो एंडॉमेंट प्लैन करवारी है फिर राम थोड़ा सा मुस्कराते होए बोलता है दोस्तो मैं दुनिया से अलग चलता हूं और ऐसे बोलके वो वहां से चला जाता है कुछ सालों बार देव की कैंसर के कारण देथ हो जाती है और उसके LIC अंडॉमेंट प्लैन के अकोर्डिंग देथ अगर LIC चलते टाइम हो जाती है तो उसकी फैमली वालों को पांच लाक रुपे उस ही टाइम मिल जाएंगे देव के गर पर उसके दोस्त राम और मुकेश भी आए हुए थे और मुकेश राम को बोलता है देख भाई तेरे को बोला था अंडॉमेंट प्लैन करवाले देव के गरवालों को पांच लाक रुपे उस ही टाइम मिल गए ऐसे बोलके वो वहाँ से चला जाता है 25 साल बाद मुकेश राम के गर जाता है उसको मिलने के लिए राम मुकेश को देख कर बहुत खुश हो जाता है मुकेश बोलता है भाई आज मेरी L.I.C. अडॉमेंट प्लैन पूरा हो गया है और मुझे 14 लाक रुपे मिले है मैंने ट्रेविलिंग करने के लिए न्यू कार ले ली है तेरे घर के पास ते निकल रहा था सोचा तुझे मिलता चलू फिर राम बोलता है कॉंग्रेचुलेशन बाई तुने न्यू कार ली है फिर मुकेश राम के गर से कुछ टाइम बाद चला जाता है काफी सालों बाद राम की भी देथ हो जाती है और उसकी LIC Term Insurance Plan के अकोरडिंग उसके घरवालों को एक करोडर रपिया मिल जाता है दोस्तो LIC का मतलब Life Insurance होता है ना कि कितना जल्दी रिटर्न मिलेगा सही LIC में ही इनवेस्ट करें और ये वीडियो कोई recommend नहीं है आप अपने अकोरडिंग अपनी LIC Plan के अंदर इनवेस्ट कर सकते हैं